तो भाई 2.2 update आने वाला है BGMI PUBG mobile के अंदर। वेट, क्या BGMI के अंदर 2.2 update आएगा? तो ये जो भी सारे सवाल है इस वीडियो के अंदर हम लोग जानने वाले हैं। बाकी PUBG mobile के अंदर या फिर PUBG mobile के जो अदर वर्जन है उसके सारे के सारे डेट एंड टाइमिंग देखने वाले कि कब हमें देखने को मिलेगा 2.2 update. वीडियो काफी इंफॉर्मेटिव होने वाला है, लास्ट तक देखना। एंड ऐसे वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। नमस्कार दोस्तों, मैं नाम रुद्रा, अब देखा RP Information. चलो फटाफट शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले बात करते हैं PUBG mobile की। तो PUBG mobile का जो 2.2 update है आपको देखने को मिलेगा 13 सितंबर को। 13 सितंबर से लेकर 15 सितंबर के बीच आपको update देखने को मिल जाएगा। फिलहाल इंडिया के अंदर PUBG mobile बैन है, जैसे हम सभी को पता है। तो इंडियन प्लेयर्स अगर खेलना चाहे तो ऑफिशियल वेबसाइट से आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। तो 14-15 तारीख तक ऑफिशियल वेबसाइट के अंदर update देखने को मिल जाएगा। इसके बाद बात करते हैं जो लोग PUBG mobile के वियतनाम वर्जन खेलते हैं, मतलब वीएन वर्जन, तो ये update आपको देखने को मिलेगा 13 तारीख को ही update आ जाएगा वीएन वर्जन में भी। बाकी जो लोग PUBG mobile के आर खेलते हैं तो के आर वर्जन का update आपको देखने को मिलेगा 14 तारीख को। तो लास्ट में आता है हमारा BGMI. तो अभी सबसे बड़ा सवाल आता है कि BGMI के अंदर क्या हमें 2.2 update देखने को मिलेगा। तो जैसे मैंने पिछले वीडियोस के अंदर बताया था आपको कि 99% चांस है कि BGMI के अंदर इस बार 2.2 का update नहीं आने वाला। तो जो 2.1 update है वही कंटिन्यू होने वाला है BGMI के अंदर। एंड अभी तक जब भी नया update आता है उसके बाद हमें न्यू सीजन्स देखने को मिलता है, नया रॉयल पास देखने को मिलता है। अगर BGMI के अंदर update नहीं आता है 2.2 का, तो क्या जो सीजन है वो हमें नया देखने को मिलेगा? तो इसका भी चांसेस कम लग रहा है, मतलब सी थ्री एस सेवन ही आपको कंटिन्यू होता हुआ देखने को मिलेगा। फिलहाल इसका जो टाइमिंग है ये 20 तारीख तक ही है। देखना है कि 20 सितंबर के बाद क्या होता है। मुझे जितना लगता है इसको रिस्टार्ट कर दिया जाएगा या रीसेट कर दिया जाएगा ताकि आप दोबारा से रैंक पुश कर पाओ। तो मान लो अगर रीसेट नहीं होता है सीजन एंड साथ ही साथ जो भी सारे रिवॉर्ड है वो न्यू हमें देखने को नहीं मिलता है, तो गेम काफ़ी ज़्यादा बोरिंग होने वाला है, काफ़ी लोग गेम को छोड़ने वाला है इसके कारण भी। तो देखना है क्या होता है, 20 तारीख तक तो वेट करना ही पड़ेगा, उसके बाद ही हमें पता चलेगा। बाकी बात करते हैं रॉयल पास की, तो जितना चांसेस है रॉयल पास रिफ्रेश हो सकता है। थोड़ा बहुत अगर update पुश कर दे ऑफिशियल BGMI तो आपको रॉयल पास आपको नया देखने को मिल जाएगा, मतलब मंथ फिफ्टीन मंथ सिक्सटीन का रॉयल पास भी देखने को मिल जाएगा। एंड ऐसे ही सिमिलर कंसेप्ट हमें देखने को मिलता है PUBG mobile light के अंदर, जहां पर आपको बहुत ही रेयर update देखने को मिलता है। काफ़ी समय समय के बाद update आता है, पर जो सीजन है वो 4 महीने तक चलता है एंड जो रॉयल पास है वो हर महीना रिफ्रेश होता रहता है। तो अगर BGMI टेम्पोररी टाइम के लिए इस कंसेप्ट को फॉलो करता है तो आपको रॉयल पास न्यू न्यू देखने को मिल जाएगा। फिलहाल देखना है क्या होता है, अभी बस हम वेट ही कर सकते हैं, किसी को कोई भी आइडिया नहीं है क्या होने वाला है, तो थोड़ा वेट करो, देखते हैं क्या होता है। पर फिलहाल update नहीं आने वाला, ये तो कंफर्म हो चुका है, क्योंकि फिलहाल इंडिया के अंदर टेम्पोररी टाइम के लिए गेम बैन है, तो ऑफिशियल भी update पुश नहीं कर सकते, चाहे वो वेबसाइट के अंदर हो या फिर इन गेम के अंदर हो, क्योंकि ये इलीगल टाइप हो जाएगा। तो तब तक आप कमेंट के अंदर शेयर कर सकते हो कि BGMI के अलावा आप दूसरे कौन सा गेम ट्राई करने वाले हो, क्या आप एपेक्स लेजेंड मोबाइल खेलने वाले हो या फिर पबजी न्यू स्टेट खेलने वाले हो। मैं भी सोच रहा हूँ दूसरा गेम ट्राई करूँ एंड दूसरा गेम के ऊपर भी कंटेंट बनाऊँ, तो कमेंट के अंदर आप शेयर कर सकते हो।
एंड वीडियो अगर हेल्पफुल लगा है आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया फॉलो कर लेना, इंस्टा आईडी है RP Information. तो 2.2 का जो अपडेट आने वाला है कैरेक्टर वाउचर के अंदर काफी बड़ा चेंजेस आपको देखने को मिलेगा। तो राइट साइड के अंदर वीडियो आ रहा है, अगर आपने अभी तक नहीं देखा है क्या चेंज होने वाला है, टैप करके देखो जाके।